गुड मॉनिंग स्टूजेंट्स कल के लेक्चर में हमने पढ़ाता कि वोबल कम्मुनिकेशन क्या होता है और वबल कम्मुनिकेशन में हमने ओरल कम्मुनिकेशन क्या होता है हमने यह पढ़ाता है और उसके एडवांटेज और डिसडवांटेज के बारे में पढ़ाता है जब भी कोई अपना Information, और सब्सक्राइब्ट हम लिख कर प्रोवायड कर रहे होते हैं, तो वो अन्या समने ग्मिएज कbor रहे होते हैं, तो ऐसी चीजिए जब आंगर चीज बताते हैं, तो वो हमारा Line Communication के तुरू, और communicate करना हो क्या चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा इसमें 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 जो भी इंफोर्मेशन होती है उनको भेजने के लिए हम रिटेन वर्ट के रूप में मैसेज भेजते हैं ठीक है रिटेन कम्मुनिकेशन इस दा मोस्ट फॉर्मल फॉर्म ऑफ कम्मुनिकेशन जो रिटेन कम्मुनिकेशन होता है दिकेत संचार को मात्यम होता है वो बहुत ही फॉर्मल वे उता है किसी से कम्मुनिकेट करने का तो यह एक ऐसे प्रक्रिया हो जाती है जिसमें हमारा जो माइन होता है वो शब्दों को बहुत ही सालधानी पूर्वक मतलब बहुत ही केरफुल होकर अपने वर्ट्स को चूज करता है और उन्हें एक सही ओर्डर में लगाता है कि हमें किस ओर्डर में क्या चीज़े बोलनी चाहिए ठीक है इसमें देख एक कुछ एक्जाम्पल दिये हैं कि रिटेन कम्निकेशन में हमारे लेटर रिबोर्ट्स रिजीव में ब्रोशियर चीज़ें हमारी रिटेन कम्निकेशन में आ जाती है आज की टाइम पर जो हमारा रिटेन कम्निकेशन है वो बहुत ही कम समय में तेजी से जाने वाला एक माध्यम बन गया है जिसका वह यूज करते हैं वह हमारे एक रिटेन कम्निकेशन का एक माध्यम बन चुका है आज की टाइम पर हमें कम्निकेट करना होता तो हम उसके थूरू किसी से भी कम्निकेट कर सकते हैं एक फॉर एक्टिब रिटेन कम्निकेशन दिमेसज शुट बी मेनिंग्फुल कंसाइस एन कम्प्लीट यहने किसी भी कम्निकेशन पर एक्टिव प्रभावी बनाने के लिए वह मैसज यह जरूरी है कि वह मैसेज हमारा एक सार्थक मीन्स एक अच्छे में में हो एक करते हैं तो अब इसके एड्वांटेजिस के बारे में पढ़ते हैं रिटन कम्निकेशन अलाउस दा सेंडर तो थॉर्ट्फुली ड्राफ्ट क्लियर एंड कम्प्रेंसिब मैसेज जो रिटन कम्निकेशन होता है सेंडर को सबस्ट और व्यापक मैसेज का एक जो क्या सकते है हमें धाचा या संदर्शना त्यार करने की के लिए उसे सक्षम बनाता है यानि हम जब भी किसी से रिटन कम्निकेशन करते हैं तो पहले हम एक उसका एक उसकी संदर्शना बना लेते कि हमें किस वे में उन चीज़ों को उन इंफॉर्मेशन को उन आइडियास को दूसरे तक सब्सक्राइब करना है जो हमारा रिटन कंटेंट होता है उसकी एक उसकी वैद्यता होती है इस तरह से कह सकते हैं क्योंकि हम फ्यूचर भी उस रिटन कंटेंट को यूज कर सकते हैं इस जोटेवल मोड़ अप कम्निकेशन फॉर लेंदी मैसेज़ यानि अगर हमें बड़े decided in session करने का इसके प्रीट काहई करने का है करें इसकीकुर सब्सक्राइब सब्सक्राइब आरेकिशन लग सकता है सबोर्थ हम किसी को एक कुछ written information दे रहे हैं कोई document हम हमें भेजना है तो उसके लिए पहले हम एक एक draft में हम पहले draft के तरह हम बनाएंगे कि एक roughly way में हम पहले एक structure त्यार करेंगे कि हमें क्या चीज़े किस तरह किस order में लिखके भेजनी है तो यह थोड़ा cut time consuming हो जाता है इसमें हम कभी-कभी जब अपने letters को किसी को पोस्ट करते हैं तो उसमें हमारे लागत भी लगती है तो वह दिया हुआ written communication जो होता है कभी-कभी इसमें डाक से जब हम भेजते हैं तो उसमें लागत लग सकती है written messages causes feedback and consequently delay in decision making यानि जब भी हम written message करते हैं तो उसमें feedback जो प्राप्त होता है तो उसके परडामता जब भी हम feedback किसी से प्राप्त करते हैं और उसके according हम हमें लेने में या receiver को लेने में काफी time भी लग सकता है वो चीजों को पहले message को पढ़ेगा उसे interpret करेगा फिर उसका feedback देगा फिर कुछ decision लेगा इन सारी चीजों में काफी time भी लग सकता है तो यह था आपका written communication जिसके कुछ advantage और disadvantage भी दिए गए हैं अब हम start करते हैं non-verbal communication हमारा क्या होता है non-verbal communication हमारा होता है कि जिसमें हम किसी words के बिना या किसी facial expressions या gesture के थूर हम किसी से बात कर रहे होते हैं तो वो हमारा non-verbal communication हो जाता है पढ़ते हैं आगे इसमें non-verbal communication means communicating without the use of words oral or written यानि non-verbal communication का मतलब होता है किसी के द्वारा किसी के साथ किसी word या oral या written form में communicate के बिना ही हम जब उससे communicate करते हैं it can be effectively used to enhance our verbal communication यानि जब भी हम non-verbal communication use करते हैं यह हमेशा verbal communication को complete करता है कभी-कभी और maximum time पे और उससे काफी effective बनाता है ठीक है it includes our body language gesture facial expression eye contact pointing fingers etc यानि यह हमारी जब भी हम non-verbal communication करते हैं तो इसमें हम हमारी body language gesture facial expression की सारी चीज़े eye contact maintain करना यह सारी चीज़े non-verbal communication को काफी effective बनाती है जैसे हम किसी को अगर खुशी हमें जाहिर करने कि कि किसी कोई post बले है और उसे हम हमें इस बांकी खुशी है तो हम उस खुशी को जाहिर करने के लिए हम उससे बताते हैं साथिसाथ हम उसे hug करते हैं या congratulate करते हैं तो हम व्बल Tradition के साथ साथ दॉन लर्वल Productions का भी करते हैं कि मेंटि इन नॉन वबल्स को हमारी feelings को काफी अच्छे से convey भी कर सकता है या यह कहें कि वोबल communication को को एक पूरक की तरह complete कर सकता है हाव वी से something is often more important than what we say यानि हम किसी बात को कैसे कहते हैं इससे ज्यादा ज़रूरी है कि हम क्या बोर सॉरी हाव वी से something is often more important than what we say यानि हम क्या बोल रहे हैं उससे ज्यादा important है है कि हम उस बातों को किस तरह से बोल रहे हैं ठीक है research by Albert Mehrabiyn suggests that non-verbal communication has a more significant impact on the receivers than the speakers word यानि कि एक Albert Mehrabiyn जो researcher हैं उनके according non-verbal communication जब हम करते हैं तो उसका impact receiver पर काफी जादा पड़ता है है जब कि जब हम जब speaker कोई बोलता है उससे जादा impact पड़ता है non-verbal communication का ठीक है तेन नेक्स है दा different elements of non-verbal communication यहां कुछ elements दिए हुए है non-verbal communication की है कि हम किस तरह से सामने वारे से अपने expressions के थूँ हम communicate करते हैं तो मैं इसको आपको एक way में explain करते जा रहा हूं इसकी reading आप खुद से जब लगाएंगे तो आपको यह चीजे समझ में आने लगेगी फर्स्ट इसमें facial expression यानि facial expression जब हम use करते हैं तो यह बहुत ही important होता है कि non-verbal communication में क्योंकि हम जब भी हम अपना face किसी के सामने हम face to face बात करते हैं तो उसका ध्यान हमारी बातों के साथ साथ हमारे facial expressions पे भी होता है कि हम किस तरह से अपने emotions को अपने feelings को अपने thoughts को ideas को किस तरह से हम सामने वाले पर present कर रहे होते हैं वहाँ पर यह दिया वाया it is the most noticeable aspect of non-mobile communication the look on a person's face is often the first thing we see even before we hear what he has to say यानि कि कोई को क्या कहने वाला है उससे पहले ही हम यह समझ जाते हैं कि उसका mood किस तरह से है हम उसके mood का अंदाजा लगा सकते हैं उसके face को देखकर happy mood है या फिर वो थोड़ा stressed है या किसी बात पर काफी चिड़ा हुआ है यह सारी कि हाथों के तरह हाथों से इशारा करते हैं अपने expression से इशारा करते हैं या फिर कोई ऐसा expression देते हैं जिससे सामने वाले को हमारे message कर्मे हो जाए तो वह कहलाता है gesture जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कि conscious hand and body movement and signals are an essential way to communicate without words यानि के शब्दों के बिना हमारे हाथ और body की movements के थुरू हमारी signals जो हम देते हैं उनके थुरू हम अपन नॉन वर्बल कम्निकेट नॉन वर्बली हम किसी से कर सकते हैं और अपने ideas और अपने thoughts को हम उनसे exchange कर सकते हैं ठीक है नेक्स्ट हम इसको आप जवाब पढ़ेंगे तो आपको यह जी समझ में आएंगी नेक्स्ट है हमारा voice means non-verbal communication जब भी हम करते हैं तो उसमें voice जो हमारी कभी भी हम verbal या non-verbal communication करते हैं तो उसमें हमारी voice काफी important होती है यहां पर देखते हैं non-verbal speeches such as tone, pitch, volume, modulation, rhythm and rate are essential elements of communication means जब भी हम communicate करते हैं किसी से तो हमेशा उसमें हमारी voice हमारी tone कैसी है volume हो किस तरह से loud या software में बात कर रहे हैं हमारी rhythm किस तरह कि यह यह सारी चीज़ बहुत important होती है हलाकि non-verbal way में जब हम बात करते हैं तो तब भी हमें हमारी यह चीज़े ध्यान में रखनी होती है कि हम किस तरह से उस सामने वाले से interact कर रहे हैं क्योंकि non-verbal में हम अपनी voice का use maximum time पे नहीं करते हैं उस time पे करते हैं जब हम verbal communication को non-verbal communication के through भी complete कर रहे होते हैं when we speak other people read our voice in addition to listening to our words यानि जब हम बोलते हैं तो जो भी सामने वाला होता है वो हमारे voice को सुनने के साथ साथ हमारे words को पढ़ता it हमारे Kb categories करने की कोशिस करता है कि हम क्या बोल रहे हैं क्या कहना चाहारा है यह सारी चीज़े these non-verbal sounds provide subtle but powerful clues in our true feelings and what we mean यानि जब भी हम non-verbal communication का यूज करते हैं तो यह हमारे जो feelings होती है हमारे हमारे हम जो कहना चाहते हैं उसमें काफी एक important role play करती है उसमें एक subtle के form में use होती है ठीक है नेस्ट एक्सपेक्ट है हमारा body language यानि जब भी हम non-verbal किसे से communicate कर रहे होते हैं तो हम हमारी body language क्या कहते हैं हमारे gestures क्या क्या कहते हैं यह सारी चीज़ें हम बहुत ही ध्यान देने वाली बाते होती हैं यहाँ पर लिखा है थैज भी communicate numerous messages through our body languages यानि जब भी हम किसी से communicate करते हैं body language के थो ही coffee messages हम सामने वाले को भेज़ देते हैं हम घसी तरह से रियाक्ट करते हैं तो हम LEG जेस्टर से हमारे body language से हम जो receiver होता है जो audience होती है वो समझ जाती है कि हम किस way में एक interested way में communicate कर रहे हैं या फिर किस way में हम communicate कर रहे हैं उससे body language includes facial expression, eye movement, hand gesture, posture, etc. यानि यही वही बाते दियो हैं कि body language में हमेशा gesture, facial expression, ये सारी चीज़े eye contact ये सारी चीज़े included होती है एक्जांपल दिया है यहाँ पर एक्जांपल देख लेते हैं standing erect and leaning forward communicate to listeners that you are approachable and friendly यानि जब भी आप किसी से हमेशा बहुत ही humbly बात करते होते हैं या सीधे खड़े हैं और फिर भी आप एक humble way में बात कर रहे हैं तो listener हमेशा ये रखते हैं आपको एक friendly और approachable way में आपको सुनता है आपकी बातों सुनता है आपसे connect करता है ठीक है next है हमारा eye gaze यानि eye gaze क्या होता है कि जब भी हम किसी से eye contact करते हैं तो हमारी आपकों से भी कुछ चीज़ें साफ साफ जाहिर होती हैं कि हम जो भी communicate कर रहे हैं जिस भी way में हम communicate कर रहे हैं तो हम किसी honest way में कर रहे हैं या हमारे आखों से वो चीज़े हम जो बोल रहे हैं उसके contradict चीज़े show करें कभी-कभी लोग जब भी देखते हैं या घूरते हैं या blink करते हैं तो उनके थुरू हमें पता चलता है कि उनके मन में क्या चल रहा होता है ठीक है लास्ट लाइन यही चीज़े यहां पर दी हुई है फिर एक लाइन में दी हुए स्टी आई कांटक्ट में बी इंटरप्रेट एज परसन बींग टूथ फुल एंड ट्रस्टवर्थी यानि जब भी हम देखते हैं जब भी हम कोई चीज ऐसी बोल रहते हैं जब भी अ बोलने लगते हैं और हमारा माइंड सेट हमारी आईज गॉन्टेक्ट जो होता है वो सामने वाले से डिसबैलेंस होने लगती है ठीक है वो मेंटेन नहीं पाती तो इस तो आईगेज जोता है वह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रेक्टर होता है नॉन्वर्बल कम्मुनिके से गुजर रहा है आप उसके साथ खड़े हैं तो अक्सर आपका एक टच जो होता है वो उसके लिए काफी काफी helpful होता है आपके टच से ऐसा लगता है पता चलता है आप किसी को किस वे में अप्रोच कर रहे हैं आपके जैसे आप अगर कोई सैड है तो आप उसे एक हग करते ह कावी अच्छा लगता है यह सारी चीज़े फिजिकल कॉंटेक्ट के अंडर में आती हैं जिसे यहां पर देखे एक यहां पर वही एक्जांपल भी दिया है अब वाम हग रॉम मदर कंसोल अचाइड यानि यहां पर एक मदर की बात मदर और सं की बाद चाइड की बात की ग पर लेती है या फिर से रोपती है कि नहीं तुम यह क्राम करो तो फिजिकल कॉंटक्ट जो होता है वह बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है नॉन वर्बल कम्यूनिकेशन में लास्ट है आपका ड्रेस एन अप्यरेंस जब भी हम औरल औरली कम्मिकेट करते हैं या फिर नॉन वर्बल कम्यूनिकेट करते हैं तो भी हमारे हमारा जो जो ड्रेस होता है हम जिस तरह से सामने वाले के सामने हम है वहाँ पर जिस तरह से हमारी अप्यरेंस है वहाँ पर यह चीज़े बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है नॉन वर्बल कम्यूनिकेशन या और तरह से well dressed होना चाहिए जिससे क्या होता है audience के उपर हमारा काफी अच्छा impact पड़ता है और हमें यह पता चलता है कि audience को यह सोचती है कि सामने वाला जैसा जिस तरह से सामने वाला जिस तरह से उसकी appearance है सामने वाले की उसी के according उसके thoughts होंगे उसके पावर उसके position का हम अंदाजा लगान लगते हो एक audience जो है वो अंदाजा लगान लगती है तो जब भी हम किसी से communicate करें हो तो हमारा dress और हमारा appearance है हमारा dress sense है वो काफी अच्छा काफी maintain होना चाहिए मैं यहाँ पर फिर से advantage and disadvantage दियो है non-verbal communication के तो इन्हें पड़ते हैं non-verbal communication compliments a verbal message यानि जो मैं आपको पहले मैंने भी बताया कि जब भी हम verbally किसी से अपना अपनी feeling share कर रहा होते हैं और हम किसी के लिए खुश होते हैं तो हम खुश होने के साथ साथ उसे हग करते हैं तो हम उस टाइम पर verbally और non-verbally दोनों तरह से communicate कर रहा होते हैं सामने वाल से बोल कर हम अपनी खुशी जाहिर करते हैं वो verbal हो गया और जब भी हम उसे हग करते हैं या उससे handshake करते हैं तो वो non-verbal हो गया जो कि एक दूसरे को compliment एक दूसरे के compliments होते हैं यानि एक दूसरे के पूरक होते हैं एक दूसरे को पूरा करते हैं उस टाइम पे और हमारे communication को और effective बनाते हैं नेक्स्ट है physical gestures greatly help handicapped people especially deep people यानि जब भी हम किसी ऐसे physically disabled बच्चे जो कि deep होते हैं या handicap होते हैं जब भी उनसे communicate कर रहा होते हैं तो हम हमेशा sign language का use कर रहा होते हैं इससे क्या होता है sign language की use से हम उन बच्चों के साथ भी communicate कर सकते हैं बहुत ही आसानी से वो हमारी messages को काफी आसानी से समझ सकते हैं कुछ यहां disadvantage दिये हुए है इसमें क्या कहा गया कि सामने वाला अगर उतना बहुत ही फास्ट नहीं है आपके non-mobile communication को समझने में आपके science आपके expression को समझने में तो कभी-कभी वो उन चीज़ों को misinterpret भी कर सकता है और कभी-कभी या फिर गलत information या गलत message को interpret कर सकता है कि आप कुछ कहना और चाहते हैं और सामने वाला या तो समझ ही नहीं रहा है या तो उसे गलत तरीके से समझ रहा है तो कभी-कभी non-verbal communication में यह भी खामिया आ जाती है इन non-verbal communication long conversation and necessary explanation are not possible यानि जब भी हम कोई जब भी हम किसी से जादा बात करना चाहते हैं कोई लंबा message या फिर कोई संदेज देना चाहते हैं तो non-verbal communication में वो possible नहीं होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा देर तक हम sign language में बात नहीं कर सकते किसी से जब भी सिर्फ sign language में बिना बोले किसी से बहुत जादा यह तक हम बात नहीं कर सकते नेक्स टॉपिक हमारा है विजुएल कम्मिकेशन आप विजुएल कम्मिकेशन क्या होता है जब भी हम अपनी आँखों का यूज कर रहे होते हैं किसी message को किसी idea या information को पढ़ते हैं तो वह एक विजुएल कम्मिकेशन हो जाता है जैसे बुक से पढ़ रहे हैं या फिर जैसे मैं आपको इस वीडियो के त्रूप पढ़ा रहा हूं तो आप मैं आपको आपके साथ एक विजुएल कम्मिकेशन कर रहा हूं जो की वर्बल भी है साथ-साथ और विजुएल कम्मिकेशन भ बाभाव हुआ हैं विज्वाली दिमाग पर एक पर्मानेट बभाव χा बनाने के लिए हमें हमेशा विजुल एक ज यानिि विजुल साहायता हमें लेनी चाहिए यानि की हमें कि ये हमें कुछा समझाने के लिए इमेज दिखाना चाहिए कोई वीडियो क्लिप्स हम दिखा सकते हैं किस चीज को समझाने के लिए तो इससे क्या होता है जब हम जब रेसीवर या ओर्डियन्स जब इस चीज़ों को देखती है तो उसके दिमाग में यह चीज़ें काफी प्रभाव डालती है चीज़ें काफी ज्यादा टाइम तक होती हैं नेक्स लाइन है ग्राफ, चार्ट, मैप, प्रेजेंटेशन, पूबर, प्रोजेक्टर, स्मार्ट बोर्ड, वाइट ब्लाक बोर्ड, मॉडल, पेपर, हैंड आउट्स, एक्सेक्टर, और दिफरेंट टाइप आफ विजुल एट्स जैट हैं इन कन्वेइंग प्रेजेंट बोर्ड, स्मार्ट बोर्ड, पिक्टर, और डाइग्राम यानि जब भी और एट्टिव बनाने के लिए वो स्मार्ट बोर्ड, पिक्टर या डाइग्राम कर यूज़ कर रही होती है यह सारे विजुल एट्स जो होते हैं, यह हमारे विजुल कम्निकेशन में काफी मदद करते हैं यानि जब भी हम विजुल हेल्प्स लेते हैं, स्टूडेंट को समझाने में, किसी इन्फोर्मेशन को पढ़ाने में तो यह काफी क्लियर और बहुत ही तरीका होता है, बहुत ही तरीका होता है, जिससे बच्चे समझ सकते हैं कि अगर उन्हें कोई समझ में नहीं आई, तो उससे रिपीट करके देख सकते हैं उन्हें समझ सकते हैं उन्हें इंटरपरेट कर सकते हैं यानि जब्भी हम visually किसद्ग करते हुआ होते हैं तो हमेशा होते हैं यह और हमारी audience होते है वह तो हमेशा हमेशा हम संब्रीत चीजों को अब यहां पे कुछ advantages and disadvantage दिया है visual communicateson के उसे देखते हैं विजूल एट्स लाइक ग्राफ डाइग्राम मॉडल एक्सेक्टर ओरल कम्निकेशन मोर मिनिकपुल यह अड़्वांटेज हो आपके कि हमारा हम जब भी डाइग्राम ग्राफ या मॉडल्स का यूज करते हैं तो हमारा जो ओरल कम्निकेशन होता है वो और भी ज़्यादा मिनि हो रही होती है तो visual help के साहता से वो इसे काफी अच्छे से communicate कर काफी अच्छे से समझ सकता है ठीक है complex data को बहुती easy way में समझ सकता है visual aids make the communication more interesting यानि जो भी हम visually के कोई image डालते हैं या फिर कोई video डालते हैं तो उससे जो हमारी audience होती है जो हमारा receiver होता है जो हर students ते तो वो काफी अच्छे से उससे समझ पाते हैं और बड़े interest के साथ हमसे communicate करते हैं बड़े interest के साथ हमारी बातों को सुनते हैं disadvantage क्या है इसके कि some of the aids used in visual methods of communication are costly मतलब कुछ जब भी हम visually communicate करोते हैं तो वो काफी महंगे भी हो सकते हैं कभी-कभी क्योंकि कुछ चीज़ें समझाने के लिए हमें ऐसा होता है कि हमें practical करके वो चीज़ें बतानी होती है या फिर कुछ ऐसे instrument की जहुरत होती है जिनके तुरू जिनका हम practical करते time video बना रहे होते हैं और फिर उसमें वो काफी costly भी हो जाती है वो सारे समान ठीक है और सम्टाइमस विज़ेंटेशन आफ information becomes complex यानि कभी-कभी हम जब ज़्यादा information को store कर रहे हैं जब हम ज़्यादा information बतानी होती है और हम उसमें काफी ज़्यादा complex methods को योज करने रहते हैं या काफी ज़्यादा charts या graph वो सम्टाइमस सम्टाइमस विजुल टेकनिकम अमारा method होता है और विजुल कम्निकेशन यह कं अ्याहिक हमारा community को जाता है और द tu कीज़ के एक्सप्लें करते हैं काफी डीटेल में काफी शॉल में तो कभी कभी यह भी इसके डिस डिस आड्वांटेज होता हो जाते हैं तो इस तरह से वीजूल कम्मिनकेशन जो थैं यहा आपका इसके बाद हम अपना नेक्स बाइट जो है जो है चैप्टर 3 हमारा बाकि रह गया वो हम next lecture में करेंगे